माता दी, आप सभी को कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। और आज का जो वीडियो है ना, वो कल यहीं से स्टार्ट हुआ था और फिर यहीं से स्टार्ट होगा। बाकी का जो मेरा ब्लॉग है ना, और जो भी कुछ हुआ हमने किया अपने घर में उद्यापन जागरण, उसकी जो वीडियो है ना वो आपको दो तीन भागों में मिलेगी। पर उससे पहले मैं आप सभी लोगों से ना वो वीडियो शेयर कर लूँ जो मैं अभी बनाऊँगी, क्योंकि कल चौबीस तारीख थी, आज पच्चीस है। तो यही टाइम था जब मैं यहाँ पे बैठी थी सुबह काम करने और यही दूसरा दिन आ गया, अभी भी यही हूँ। तो आंखों से लग रहा होगा आपको कि आज हम ना सोए नहीं हैं और पूरी रात जो है माता रानी का हमने जागरण किया। सब कुछ सब कुछ जितना भी हमारा काम था वो सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से निपटा, बहुत ही अच्छे से।
एक मैं देखो
और हमारा जो भी काम निपटा है ना वो आप लोगों के साथ, आप लोगों की दुआएं और माता रानी के आशीर्वाद से हुआ है। और फिर से आप लोग, मैं भी प्रेयर करूंगी, आप लोग लोग भी प्रेयर कीजिएगा।
सड़ देंगे पता नहीं रुक जाओ। अरे आगे तो यार सामने देखो देखो ठंडा हो गया।
माफ़ कीजिएगा इस वक्त नींद का झोंका आ रहा है, कहीं अगर जबान फिसल जाए ना तो आप समझ सकते हो।
हाँ जी।
तो <clears throat> आप सभी लोग भी प्रेयर कीजिएगा, माता रानी से प्रेयर कीजिएगा।
क्या करना रोड तो किसी की तो कुर्सी तोड़ते अभी तो मात परे।
मैंने भी आप सभी लोगों के लिए प्रेयर की है कि माता रानी मेरी जितनी भी यूट्यूब फैमिली है, आज मैं जो कुछ भी हूँ आप लोगों की वजह से हूँ।
हाँ बस जाना एकदम ऊंची करी के जाना। ओड़े परे मरी गवांडे दई ते फुल लग गया परे।
सबको खुश रखे माता रानी। और मेरे घर में ना हमेशा इसी तरह से माता रानी का जागरण होता रहे, माता रानी का गुणगान होता रहे।
सुनो देखो ते गया परे बेड़ा ते तो उमर आया।
बहुत अच्छा लगता है, दिल को एक सुकून मिलता है, एक शांति मिलती है, एक अलग ही अनुभव होता है।
हाँ तो एड़े बोलो हाँ ना।
तो अभी हमारी ना, चलो वो बाद में बताऊंगी, अब अभी हमारी ना क्या जो बातचीत चली है वो बताती हूँ मैं आपको। घर में कोई नहीं है, सारे मेहमान चले गए हैं, मेरे जेठ जी और जेठानी जी और हमारा भतीजा वो बचे हैं, बाकी सब चले गए बस में सुबह सुबह ही। और पतिदेव जी भी गए हैं मेहमानों को छोड़ने। माता जी जो है थोड़ा बीमार हो जाते हैं, वैसे बुजुर्ग है तो वो सो गए हैं, बच्चे भी सो गए हैं और घर पे बचे हैं हम अभी दो तीन ही जन।
ओ पांच ओड़े तू भी निकलांदी माता थे। ओड़े यहाँ पे आ जल्दी आ।
ये जो बच्चे हैं ना पीछे से आ रहे हैं, ये बच्चे मेरे सिस्टर के, कजन सिस्टर के और हमारे रिश्तेदार हैं।
एक एक मुन्ना आ रहा नीचे से।
यहाँ पे खड़े हैं हमारे पापा जी।
बैठ आजा बैठ जा।
बहुत लोग बोलते हैं कि अपने जो ससुर जी से ना, ससुर जी से मिलाना मिलाना, तो ये देखिए मिलाने का आज इस तरह से मौका लगा है।
हाँ तो मैं देखे ठंडी बाड़ी थी और बोली थड़ी के रात को।
ये पापा जी है, पापा जी यहाँ पे जुगाली कर रहे हैं बैठे हुए <coughs> क्योंकि हम, मैं आपको थोड़ा सा बताऊँ ना <coughs>
हाँ सो होते है ना है ना? और हाँ हाँ।
चल मैं इतना ही देते।
ये देखिए, जहाँ पे हमने कल धाम बनाई थी ना, लोगों को खाना खिलाया तो अभी इनमें ना सब्जियाँ बची हुई है और बाहर से ना कुत्ता वगैरह कुछ भी ना आ जाए, उठा करके ना ले जाए, जूठा ना कर दे, क्योंकि इनको फेंकने से अच्छा है ना हम किसी को बांट दे, है ना।
ये उल्लू का बच्चा के लड़ने आया आओ तू तेरे खिलाफ चलता वहीं जा। क्या बोलेगा के क्या बोलेगा के क्या बोलेगा के ये जाओ।
ऐसे तो रखी हुई है, बेकार चली जाएगी, तो इससे अच्छा है कि किसी को बांट दे।
देबू
तो मैं ना ये देखने के लिए बैठी थी यहाँ पे जब तक पतिदेव जी नहीं आएंगे।
हाँ तेरे अरे
उसके बाद में यहाँ पे ये जो बर्तन है ना सारे ये धोने हैं और जो बैठने बिठाने का है ना वो सब कुछ ऐसे का वैसा पड़ा हुआ है, तो इनको भी समेटना पड़ेगा।
और क्या
हम यहाँ पे ना अभी सेक रहे हैं आग बैठ करके, क्या करें, खाली है बैठे हुए थोड़ी देर, अभी कुछ ना सूझ नहीं रहा है कि क्या काम करना, क्या काम करना, क्या नहीं करना,
और
सभी टेका मात।
ऐसे ही ना सुन पड़े हुए। तो देख रहे हैं अभी पतिदेव जी की राह, क्योंकि पतिदेव जी के बिना हमारा कोई काम नहीं होता, वो हमें सलाह देते तो हम आगे आगे काम करते हैं। और कल ना हवा भी नहीं थी, आज इतनी हवा चल भी पड़ी सुबह सुबह ही। और मेहमानों के जाने के बाद घर की जो हालत है ना वो मैं थोड़ा सा आपको दिखाती हूँ। अभी इधर उधर सब कुछ पड़ा हुआ है, सारा जो भी कुछ है ना वो सब कुछ समेटना पड़ेगा। ये देखिए और ये देखिए, तो हमने यहाँ पे अभी सफाई करनी है। बेटा आ जा तू, उठ जा अब। मैं सिस्टर को बोल रही हूँ क्या को कि उठ जा भैया, हमने सफाई करनी है, नहीं तो ना सफाई करने ये वो आ जाएंगे इधर उधर से। और ये जो अभी जितना भी कुछ सामान ना इधर उधर बिखरा पड़ा हुआ है उनको समेटना है। और चेतन और उसके फ्रेंड यहाँ पे सोए हुए, ये देखिए, ये ये सोए हुए नींद में है कि जाग रहे में।
हाँ जी हाँ जी। ये हम। हाँ ये थोड़ा सा बच्चू है चेतन का। चेतन का छोटा भाई।
अरे वंशु उठ रहा है, वंशु ये कौन है, कौन किसके साथ सोया है तू?
लक्की लक्की एक साथ है।
सबके साथ सोया है। तो देखिए चे, चेतन की फ्रेंड है चार, और मैं वंशु बोल रहा है कि मैं सबके साथ सोया हूँ। सो जा मम्मा सो जा, आप तो पूरी रात सोए हुए थे, कहाँ छुप गए?
वसु। देख देख ब्लॉग है इधर।
ये बच्चे मेरे को ब्लॉगर आ रहे हैं, देखते हैं आप ब्लॉग?
हाँ।
मेरा ब्लॉग देखते?
सब्सक्राइब किया है।
सच्ची में?
हाँ।
अच्छा अच्छा, तो देखिए इतने इतने बच्चे भी ना, हमें कभी कभी लगता है कि बच्चे बच्चों को हम सिखाते हैं, पर कभी कभी हम बच्चों से सीख लेते हैं।
आईडी कर लो सर्च।
बच्चे बोल रहे थे यहाँ कि हम आपके ब्लॉग देखते हैं, शुक्रिया बेटा। ये देखिए जी हमारा जो रसोई घर है ना वो भी पूरा पूरा नहस तहस है, तो ये सब कुछ समेटना पड़ेगा। और मैंने पता क्या किया था, अभी जस्ट जैसे ही लोग गए ना तो मैंने सोचा कि मैं बाहर से एक रजाई उठाई मैंने, और मैं कहा मैं यहाँ थोड़ी सी जगह बची हुई है मैं यहाँ पे सो जाती हूँ, पर मुझे यहाँ पे भी सोने नहीं दिया, बोला इसको उठाओ रजाई को, <coughs> और बोलते ये सारी सफाई अब करनी पड़ेगी। <coughs> <coughs> तो सही बात है, सफाई करनी पड़ेगी। और आज मेरे से बहुत बड़ी गलती हुई है, तो मैंने इसको अभी बना करके रखा है ये गाय के लिए। रात को मैं भूल गई थी ना, मेहमानों के चक्कर में समझो या कुछ भी समझो या मेरी लापरवाही समझो, तो मैं इसको भूल गई थी। तो अभी मैंने इसको भिगोया। हाँ जी आ गई आ गई। और मेरी सिस्टर ना बाहर से आवाज़ लगा रही है मेरे को, आ जाओ भाई। तो ये हमको समेटना पड़ेगा सब कुछ। भाई बुरे हाल है सच में। तो अभी टाइम क्या हुआ है? हाँ दो मिनट बचे हैं सात बजने को। अब सच में मेरे को <clears throat> समझ नहीं आ रहा है कि मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ और कहाँ पे ख़त्म करूँ। सबसे पहले तो मैंने कपड़े चेंज करने, भाई कपड़े चेंज कर लेती हूँ, नहीं तो फिर ये रह गए ना तो रह गए। और थकान ही थकान लग रही है, बाकी तो कुछ नहीं समझ में आ रहा मेरे को। मैं फिर से जा रही हूँ। पहले सो गई थी और बाद में पहले इसने मेरे को सोने दिया, अब ये मेरे को नहीं दे रही है सोने, हैं?
और आया करे बस बहुत हवे।
मेरे को बोले इधर आओ भाई, मैंने क्या करना भाई? हम्म। कौन कर रहा है आपकी नींद खराब? तो फाइनली मैं पहुंच ही गई हूँ रसोई में भाई, करना पड़ेगा काम। काम के नाम से ही मेरे को अब ना नफरत होने लगी। और मुझे ना जल्दी जल्दी, सच्ची में मजाक नहीं है, जल्दी जल्दी में सारा काम करना पड़ेगा, क्योंकि अभी हमने ना जो ज्योति लाई थी ना कल माता के मंदिर से, वो प्रभावित करनी प्रवाहित करनी है। और वो हमने जा कर के शुद्ध स्थान है जहाँ पे बहता हुआ पानी है वहाँ पे छोड़नी है वो। यहाँ वहाँ आपको पता ही है हमारे यहाँ इतना पानी है नहीं, तो जाना पड़ेगा और उससे पहले हमें ये काम निपटाना पड़ेगा। बाकी जो ज्योति हमने लाई है, जागरण किया है, उसका जो ब्लॉग है ना वो आपको अलग से देखने को मिलेगा।